मॉर्निंग ऑल ऑफ यू हम अपना चैप्टर नाइन अरुणाचल प्रदेश शुरू करेंगे, जो कि सतीश जायसवाल जी द्वारा लिखा गया है। इसमें हम यहाँ तक पढ़ चुके थे, अब हम आगे करेंगे। यहाँ अभी बिजली नहीं पहुँची है, इसलिए अंधेरा अंधेरा सा लगता है। यहाँ क्या हुआ है, अभी तक बिजली नहीं पहुँची है, इसलिए अंधेरा अंधेरा सा लग रहा है। डिबरियों और मोमबत्ती की रोशनी में भोजन करना और अपनी छाया को देखना किसी प्रार्थना सभा में एकत्र होने या भोजन से पहले कोई धार्मिक अनुष्ठान संपन्न करने का आभास देता है। तो देखिए, इन्होंने बोला कि यहाँ कोई बिजली नहीं है, इसलिए अंधेरा अंधेरा सा लग रहा है। डिबरी और मोमबत्ती की रोशनी में खाना खाने ऐसा लग रहा है, खाना खाने से ऐसा लग रहा है जैसे कि किसी प्रार्थना सभा में बैठे हैं और अपनी परछाई बस हम देख रहे हैं। कोई धार् मतलब ऐसा लग रहा है कि भोजन से पहले कोई धार्मिक अनुष्ठान संपन्न हुआ है, ऐसा आभास हो रहा है। रास्ते के ये ढाबे भीतर से खूब साफ़ सुथरे होते हैं। रास्ते में जो ये ढाबे पड़ रहे हैं अरुणाचल प्रदेश में, बिल्कुल साफ़ सुथरे हैं अंदर से। भोजन भी सादा साफ़ सुथरा, भोजन भी एकदम सादा और साफ़ सुथरा है। भोजन के साथ पीने के लिए गर्म पानी और भोजन के बाद हाथ धोने के लिए भी गर्म पानी है। भोजन के साथ पीने के लिए भी गर्म पानी दिया जाता है और हाथ धोने के लिए भी गर्म पानी दिया जाता है। क्यों? क्योंकि वहाँ बहुत ज़्यादा ठंड है ना, इसलिए। सैन्य चौकी में हमारे इनर लाइन परमिट की जांच हुई। सैन्य चौकी में क्या हुई? इनके इनर लाइन परमिट की जांच हुई। इनर लाइन परमिट। यहाँ से जैसे तैसे जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं ऑक्सीजन कम होती है और सांस लेने में दिक्कत होने लगती है। तो जैसे जैसे यहाँ से आगे बढ़ते हैं ऑक्सीजन कम होती है और सांस लेने में क्या होने लग जाती है, दिक्कत होने लग जाती है। बर्फ़ पड़ने के मौसम में यहाँ रहने वालों के लिए पानी की भी दिक्कत होने लगती है। और बर्फ़ पड़ने के मौसम में क्या होता है, यहाँ रहने वालों के लिए पानी की भी दिक्कत हो जाती है। तब लोग बर्फ़ के टुकड़ों से प्यास बुझाते हैं। तब लोग क्या करते हैं, बर्फ़ के टुकड़ों से प्यास प्यास बुझाते हैं और उनका नहाना धोना तो हफ्ते में किसी एक दिन ही हो पाता है। और उनका नहाना धोना हफ्ते में एक दिन हो पाता है, मतलब वो रोज़ नहीं नहा पाते क्योंकि उन्हें पीने की दिक्कत हो रही है। लोग बर्फ़ के टुकड़ों से प्यास प्यास को बुझा रहे हैं। इतनी ठंड है, रोज़ कौन नहाएगा, इसलिए वो हफ्ते में एक बार ही नहा पाते हैं। टैक्सी वाले ने बताया कि झीलों में जमने वाली बर्फ़ का तल इतना मजबूत होता है कि सेना के ट्रक भी उस पर से गुजर सकते हैं। तो झीलों में जो बर्फ़ जमती है उसकी जो ऊपर की परत होती है वो इतनी मजबूत होती है कि उसके ऊपर से सेना के ट्रक भी गुजर सकते हैं। बर्फ़ की पहली झलक पाने के लिए मैंने अपना सारा ध्यान सामने दिख रहे पहाड़ों पर केंद्रित कर रखा था, जिनके शिखर तो धूप में चमक रहे थे और ढलानों पर छाया पड़ रही थी। छाया वाली ढलानों पर जगह जगह बर्फ़ छितराई हुई थी। तो क्या हुआ कि बर्फ़ की पहली जगह झलक पाने के लिए इन्होंने क्या किया था, मैंने अपना सारा ध्यान सामने दिख रहे पहाड़ों पर केंद्रित कर रखा था। जो सामने दिख रहे थे पहाड़, उन पे लेखक ने अपना सारा ध्यान केंद्रित कर रखा था। जिसके शिखर, जिनके शिखर तो धूप से चमक रहे थे पर ढलानों पर छाया पड़ रही थी, क्योंकि क्या था, शिखर पे बर्फ़ जमी हुई थी। छाया वाली ढलानों पर जगह जगह क्या थी, बर्फ़ छितराई हुई थी। मतलब चोटी पर तो बर्फ़ नहीं थी, धूप थी, पर नीचे क्या थी, ऐसे देखिए बर्फ़ छितराए हुए जैसे लग रहे थे, ठीक है, बिखरे हुए लग रहे थे। इससे पहले मैंने हिमालय के किसी हिमांचित शिखर को कौसानी या रानीखेत से देखा था। इतनी दूर से वह देखना किसी पोस्ट को देखने की तरह था, सॉरी किसी पोस्टर को देखने की तरह था। इन्होंने ये बोलते हैं अब कि हिमालय के किसी हिमांचित शिखर, मतलब कि हिमाचल शिखर को इन्होंने कौसैनी या रानीखेत से देखा था, हिमालय के शिखर को, और वो इतनी दूर से देखने का मतलब है कि पोस्टर को देखना, तो साफ-साफ नहीं दिख रहा था ना इसलिए, ठीक है। अभी हम इतना ही करेंगे, आगे हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। Thank you all of you for listening me. आपको यहाँ पर यहाँ तक अच्छे से करना है, ओके। वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। बेल आइकन ज़रूर हिट करें और यहाँ तक अच्छे से पढ़ना है आपको।